हेलो फ्रेंड्स, यदि आपको फाइब्रॉइड डायग्नोस हुआ है तो आपके मन में एक सवाल आ रहा होगा कि क्या मैं अब माँ बन पाऊंगी? तो यानी कि फाइब्रॉइड के साथ क्या प्रेगनेंसी नहीं होती है, क्या इनफर्टिलिटी हो जाती है, और यदि प्रेगनेंसी होती है तो क्या वो नॉर्मली कैरी ऑन हो पाती है? तो मैं dr sushilasaini, gynecologist and obstetrician, आज आपको इसी सवाल का जवाब देने जा रही हूँ इस वीडियो के अंदर कि आप फाइब्रॉइड के साथ क्या माँ बन पाएंगी। सबसे इम्पॉर्टेंट ज़रूरी बात है कि यदि आपको फाइब्रॉइड है तो ऐसा कोई इशू नहीं होता है कि आपको प्रेगनेंसी ना हो। प्रेगनेंसी हो सकती है, डेफिनेटली हो सकती है, बट हम आपको सलाह नहीं देते कि फाइब्रॉइड आपका डायग्नोस हो रहा, आप प्रेगनेंसी कैरी ऑन करें, यानी कि आप प्रेगनेंसी के लिए ट्राई ना कीजिए यदि आपको फाइब्रॉइड है तो और आपको पहले से पता है तो। अगर आपको फाइब्रॉइड है तो डेफिनेटली आपको उसका पहले इलाज करा लेना चाहिए ताकि आप प्रेगनेंसी को आराम से एंजॉय कर पाएँ। अब सबसे बड़ी समस्या क्या आती है फाइब्रॉइड के इलाज कराने में कि जो जनरल पब्लिक है, जो आपके आसपास के लोग हैं, वो आपको एक सलाह देते हैं कि आपने बच्चेदानी छिड़ा ली, ऑपरेशन करा लिया, उस पर कोई कट लगा दिया, कोई चीरा लगवा लिया तो अब आपको प्रेगनेंसी नहीं होगी। तो ये बिल्कुल मिथ है, ये सफ़ा झूठ है, इसमें कुछ नहीं सच है। प्रेगनेंसी आराम से होती है, बल्कि हम तो हमारे पेशेंट्स को यही काउंसल करते हैं कि यदि आपको प्रेगनेंसी नहीं हो रही है तो और आपको फाइब्रॉइड भी पता है तो डेफिनेटली आपको फाइब्रॉइड पहले निकलवा देना चाहिए, जिससे कि आपको आराम से प्रेगनेंसी हो सके। यानी कि fibroid removal surgery is a fertility enhancing surgery, यानी कि बच्चा लगाने के लिए जो सर्जरीज की जाती है, fertility को एनहांस करने के लिए, बढ़ाने के लिए जो सर्जरीज की जाती है, उनमें एक प्रकार की सर्जरी है मायोमेक्टमी। मायोमेक्टमी यानी कि फाइब्रॉइड को निकालने की सर्जरी। फाइब्रॉइड निकालने की सर्जरी कराने के बाद आपको प्रेगनेंसी होने के चांसेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं। और जब हम ये सर्जरी करते हैं तो उसके साथ ही साथ हम दोनों दूरबीन से दोनों तरफ की नलियों को चेक कर लेते हैं, बच्चेदानी को अंदर से चेक कर लेते हैं, यानी कि हिस्टेरोस्कोपी भी कर लेते हैं, दोनों तरफ की ट्यूब्स का पेटेंसी टेस्ट भी कर लेते हैं, जिससे ये और पता चल जाता है कि आपकी ट्यूब्स खुली हैं या बंद हैं। कहीं हो सकता है कि आपको प्रेगनेंसी जो नहीं हो रही थी उसका कारण आपने फाइब्रॉइड को मान लिया, बट हो सकता है कि आपकी ट्यूब्स ब्लॉक थी जिसकी वजह से आपको प्रेगनेंसी नहीं हो रही है। तो दोनों इलाज एक साथ हो जाएंगे, यानी कि आपकी जांच भी हो जाएगी, इलाज भी हो जाएगा। और बाई चांस यदि आपकी ट्यूब्स किसी कारणवश ब्लॉक है, चिपकी हुई है और वो खुल सकती हैं, तो कई बार हम नीचे से तार डाल के बच्चेदानी के रास्ते से उसको खोल भी देते हैं, जिसको कि हम लोग हिस्टेरोस्कोपिक ट्रीटमेंट बोलते हैं, जिसमें कि हम लोग हिस्टेरोस्कोपी के द्वारा एक गाइड वायर डालकर, यानी कि तार डालकर दोनों तरफ की नलियों को खोल देते हैं। और यदि नलियां आपस में चिपकी होती है या उनके फिम्ब्रिया चिपके होते हैं तो पेट की तरफ से दूरबीन डालकर उनको भी खोल दिया जाता है। तो ऐसी स्थिति में नलियों को ठीक कर दिया जाता है। ओवरीज का कोई प्रॉब्लम होता है, कोई सिस्ट होता है तो उसको भी ठीक कर दिया जाता है।
और फाइब्रॉइड है तो डेफिनेटली फाइब्रॉइड का इलाज तो हम कर ही देंगे, तो उसके लिए तो आपको घबराने की, चिंता करने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। तो ये मिथ अपने दिमाग से बिल्कुल अच्छे तरीके से आज निकाल दीजिए कि फाइब्रॉइड के साथ प्रेगनेंसी नहीं होगी या fibroids ही कोई इनफर्टिलिटी का कारण है। Fibroids इनफर्टिलिटी का बिल्कुल कोई कारण नहीं है, फाइब्रॉइड के साथ प्रेगनेंसी हो सकती है, बट हम सलाह नहीं देते क्योंकि हमने एक पूरा वीडियो बनाया है कि प्रेगनेंसी और फाइब्रॉइड में क्या हो सकता है, यानी कि यदि आपने फाइब्रॉइड के साथ प्रेगनेंसी कैरी ऑन की तो क्या-क्या तकलीफें हो सकती है, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप उसे जाके तसल्ली से देखिए ताकि आप ये गलती दोबारा ना करें, क्योंकि बहुत से मरीज ऐसी गलतियां कर चुके हैं। प्रेगनेंसी फाइब्रॉइड के साथ वो प्रेगनेंसी प्लान कर लेते हैं और फिर जो प्रेगनेंसी उनके लिए हेडेक बन जाती है, ना तो वो इस पार जा सकते हैं ना उस पार जा सकते हैं। तो ऐसी स्थिति में आप लैंड अप ना कीजिए और प्रेगनेंसी आराम से आप प्लान करिए, बट फाइब्रॉइड का पहले इलाज आप करवा लीजिए और इलाज आराम से दूरबीन से संभव है। और फाइब्रॉइड कर, निकालने के बाद बच्चेदानी किसी प्रकार से डैमेज नहीं होती है और आराम से प्रेगनेंसी हो सकती है। कई बार फाइब्रॉइड की लोकेशन ऐसी होती है कि जो बच्चेदानी के अंदर की तरफ होता है, कैविटी में होता है, उसके साथ जन कई बार प्रेगनेंसी होने में तकलीफ आती है क्योंकि बच्चा वहाँ लगता तो है लेकिन आगे बढ़ नहीं पाता और वो अबॉर्ट हो जाता है या प्रेगनेंसी टेस्ट पॉजिटिव आने से पहले ही बच्चा बाहर निकल लेता है। तो ऐसी स्थिति में हमें पता नहीं चल पाता कि प्रेगनेंसी हुई थी या नहीं हुई थी, क्योंकि यदि डिलेड पीरियड्स आए और हमने टेस्ट नहीं किया तो हमें पता नहीं चलेगा। तो फाइब्रॉइड की लोकेशन कई बार मैटर करती है कि अंदरूनी जो फाइब्रॉइड होता है दीवार के अंदर की तरफ या कैविटी में अंदर की तरफ, उसको प्रेगनेंसी होने या नहीं होने के लिए ज़्यादा जिम्मेदार माना जाता है। और जब आप आईवीएफ वालों के पास जाते हैं तो आईवीएफ वाले डॉक्टर आपको हमेशा एक ही बात कहते हैं कि अंदर वाले जो फाइब्रॉइड हैं वो ही बच्चे को अफेक्ट करते हैं और जो बाहर की दीवार में बाहर की तरफ fibroids हैं उनको छेड़ने की ज़रूरत नहीं है, उनको पड़े रहने दीजिए, उनसे कुछ फ़र्क नहीं पड़ेगा। बट हमारा पर्सनल एक्सपीरियंस भी है और पर्सनल जो पेशेंट्स हमारे पास आते हैं और वो जो हमें फीडबैक देते हैं कि प्रेगनेंसी में उनको किस तरीके की तकलीफ़ें हो रही है, और जैसे ही प्रेगनेंसी होती है तो फाइब्रॉइड का साइज़ बहुत जल्दी स्पीड से बढ़ने लग जाता है, यानी कि अगर चार सेंटीमीटर का फाइब्रॉइड है तो वो दूसरे तीसरे महीने के अंदर आते आते आठ सेंटीमीटर तक पहुंच जाता है, यानी कि उसका साइज़ डबल हो जाता है। और ऐसी स्थिति में जैसे ही उसका साइज़ बढ़ता है तो पेट में दर्द करने लग जाता है, कई बार उसके अंदर की कोई नस फट जाती है जिसके कारण उसमें रेड डिजनरेशन जैसी प्रॉब्लम हो जाती है, अंदर ब्लीडिंग होने के कारण उसमें पेन होने लग जाता है। और फिर प्रेगनेंसी में हम किसी प्रकार का पेन किलर आपको नहीं दे सकते जिसकी वजह से आपको दर्द सहन ही करना पड़ता है और कोई इलाज हमारे पास बचता नहीं है। और ऑपरेशन भी नहीं किया जा सकता क्योंकि यदि आप यूट्रस की सर्जरी करते हैं तो अबॉर्शन के चांसेस काफ़ी हद तक बढ़ जाते हैं। तो ऐसी स्थिति में हमारे पास सहन करने के अलावा और कोई भी ऑप्शन नहीं बचता है। इसलिए बाहर हो अंदर हो, फाइब्रॉइड यदि कहीं पे भी हो उसका पहले आप इलाज करा लीजिए, उसके बाद ही आप प्रेगनेंसी के बारे में सोचिए।
और ये मिथ अपने दिमाग से निकाल दीजिए कि फाइब्रॉइड यदि है तो मुझे बच्चा नहीं लगेगा, और यदि बच्चा लग जाएगा तो मैं आराम से पहले प्रेगनेंसी कर लूँगी, उसके बाद सोचूंगी कि फाइब्रॉइड का ऑपरेशन कराऊँ या नहीं कराऊँ, क्योंकि वो आगे जाके आपको तकलीफ दे सकता है। इसलिए इस मिथ को निकाल दीजिए, क्योंकि ये मिथ एक बहुत बड़ा है कि सर्जरी कराने के बाद मुझे बच्चा नहीं लगेगा। लेकिन हम इस बात का प्रॉमिस आपको करते हैं कि सर्जरी कराने के बाद आपको अच्छे से बच्चा लग जाएगा, आपकी प्रेगनेंसी भी आप आराम से कैरी ऑन कर पाएंगी और आगे जाके एक स्वस्थ बच्चे को आप जन्म भी दे पाएंगी। क्योंकि यदि आपके फाइब्रॉइड नहीं होगा तो डेफिनेटली आपका जो जितना न्यूट्रिशन आप अपने बच्चे को देना चाहते हैं वो आपके बच्चे को ही मिलेगा, ना कि फाइब्रॉइड को। क्योंकि आप देना तो अपने बच्चे को चाहते हैं बट वो मिल रहा है फाइब्रॉइड को, और फाइब्रॉइड के पास ऐसे केमिकल एजेंट होते हैं कि वो सारा न्यूट्रिशन खुद ले लेता है और बच्चे को पहुंचने ही नहीं देता है। तो आप अपने बच्चे के लिए पहले से एक कॉम्पिटिटर अंदर ही अंदर छोड़ के फिर बच्चे को ला रही हैं। आप सोचिए बाहर भी आके उसे कंपटीशन फेस करना और अंदर भी उसको कंपटीशन में डाल दिया आपने, तो बच्चे का एक कंपटीशन आप पहले कम कर दीजिए, उसके स्ट्रगल कम ख़त्म कर दीजिए, उसको आराम से आपके यूट्रस में रेस्ट करने दीजिए, एंजॉय करने दीजिए और फाइब्रॉइड को निकलवा के फिर प्रेगनेंसी प्लान कीजिए। और ये डर और मिथ दोनों दिमाग से निकाल दीजिए कि प्रेगनेंसी नहीं हो पाएगी। आपके इससे रिलेटेड कोई सवाल है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में लिख के पूछ सकती हैं। हम आपसे फिर मिलेंगे एक नए वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक नमस्कार।